अगर आप वेजिटेरियन हैं तो पनीर खाना तो आपको बहुत पसंद होगा। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ पनीर कितनी ज़बरदस्त और आसान सी रेसिपी जो आप सबको बहुत पसंद आएगी। और ये फटाफट से बन के तैयार होने वाली पनीर की सब्ज़ी है। बस हम इसे 10 से 12 मिनट में बना के तैयार कर लेंगे। बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती है। हमें मटर पनीर, शाही पनीर बनाने में तो बहुत टाइम लगता है, लेकिन आज मैं ये लेके आई हूँ आपके लिए शिमला मिर्च और पनीर की सब्ज़ी जो बहुत ही ईजिली बना सकती है और आप सबको बहुत पसंद आएगी। आपके घर में आपके बच्चे, आपके बड़ों सबको पसंद आएगी। तो आज चलो कुछ हरी हरी सब्जियों के साथ अपनी पनीर की सब्ज़ी बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पर सबसे ले लिया है सबसे पहले यहाँ पर पनीर। यहाँ पर मैंने आधा किलो पनीर लिया है। आधा किलो पनीर में हम आधा किलो शिमला मिर्च लेंगे। तो यहाँ पर मैं पनीर को अच्छे से पीसेज में कट कर ले रही हूँ। दूसरी तरफ मैंने मम्मी को शिमला मिर्च और प्याज काटने के लिए दिया हुआ है। तो प्याज आप ऑप्शनल है, आप डालो, अगर आपका मन नहीं है तो मत डालो। वैसे आज मैंने यहाँ पर बिना प्याज की सब्ज़ी बनाई हुई है, बिना अदरक लहसुन प्याज की सब्ज़ी बनाई हुई है। आप चाहो तो इस रेसिपी में प्याज अदरक लहसुन भी डाल सकते हो। मैंने तो बिना प्याज अदरक लहसुन की सब्ज़ी बनाई थी। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर अपने पनीर को देखो अच्छे से डाइस में कट कर लिया है। पनीर हमारा इधर कट हो जाएगा, फिर हम अपने गैस पर अपना पैन चढ़ाएंगे। फिर अपने कढ़ाई में डालेंगे हम यहाँ पर सरसों का तेल। आप अपना फेवरेट कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हो, लेकिन मैं हमेशा अपनी सब्ज़ी जो बनाती हूँ वो हमेशा सरसों के तेल में बनाती हूँ, क्योंकि सरसों के तेल की बात ही अलग होती है और उसमें स्वाद भी बहुत अच्छे से निकल के आता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम अपने पनीर को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। पनीर को ज़्यादा फ्राई हमें नहीं करना है, बस हल्का सा शैलो फ्राई करना है कि बस उसमें लगे कि हमने इसे फ्राई किया है। और फ्राई करने के बाद अब अगर आपकी पनीर जो है वो ताज़ी नहीं है तो आप इसे पानी में सोक भी कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर मेरी एकदम फ्रेश पनीर थी तो हल्का सा फ्राई करके हम इसे निकाल लेंगे। आपको दिख रहा होगा पनीर हमारी अच्छे से फ्राई हो गई है। तो आप इन फ्राई पनीर को नमक के साथ भी खा सकते हो, बहुत ही मज़ेदार लगती है। अब पनीर हमारी अच्छे से फ्राई हो जाएगी, फिर हम यहाँ पर तड़का मारेंगे अपने ज़ीरा से। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया ना कि बहुत लोग मेरे से बोलते हैं कि आप बिना प्याज की सब्ज़ी बनाइए, बिना प्याज की रेसिपी बनाइए। तो मैंने यहाँ पर प्याज अदरक लहसुन को स्किप कर दिया है। आप चाहो तो यहाँ पर प्याज अदरक लहसुन वगैरह भी डाल सकते हो। फिर इसके बाद हमने यहाँ पर शिमला मिर्च डाला है। तो मैंने आपको बताया ना कि आधा किलो पनीर में मैंने यहाँ पर आधा किलो शिमला मिर्च लिया हुआ है। शिमला मिर्च डालने के बाद हम इसे दो मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लेंगे, जिससे कि शिमला मिर्च हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब शिमला मिर्च हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी तब हम यहाँ पर डालेंगे बारीक कटे हुए टमाटर। तो टमाटर को मैंने अच्छे से चॉप कर लिया है, बारीक बारीक काट लिया है, जिससे कि ये सब्जी बहुत ही फटाफट से बन के तैयार हो और यहाँ पर टमाटर को गलने में ज़्यादा टाइम भी ना लगे। तो मैंने दो टमाटर यहाँ पर चॉप करके डाल दिए बारीक बारीक। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हरी मिर्च। आपके बच्चे अगर हरी मिर्च नहीं खाते तो आप यहाँ पर हरी मिर्च स्किप भी कर सकते हो। साथ ही हम थोड़े सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे मैंने नमक डाला है, थोड़े से लाल मिर्च का पाउडर डाला है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे, वही अपने बेसिक मसाले डालेंगे जो हम नॉर्मली अपने घर में यूज़ करते हैं। अब सारे मसाले डालने के बाद हम इसे अच्छे से थोड़ा सा पानी डाल देंगे, जिससे कि यहाँ पर हमारे मसाले जो है, हमारा जो मसाला डाला हुआ है ड्राई मसाले, वो जल ना जाए। तो सब कुछ अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पर धनिया पाउडर का भी यूज़ नहीं किया, क्योंकि मेरे पास घर में धनिया पाउडर भी नहीं था, बस गरम मसाला था तो मैंने गरम मसाला डालकर थोड़ा सा पानी डाल दिया।
बस इसको ढक दिया चार से पाँच मिनट के लिए, जिससे कि टमाटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और यहाँ पर शिमला मिर्च भी हमारी अच्छे से गल जाए। तो यहाँ पर देखो हमारी शिमला मिर्च भी अच्छे से गल गई है, यहाँ पर टमाटर भी अच्छे से हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इस यहाँ पर अपने पनीर को डालेंगे। तो देखा आपने बहुत ही जल्दी ये रेसिपी बन के तैयार हो जाती है। बस अपने पनीर के पीसेस को डालो, अच्छे से मिक्स करो, ऊपर से धनिया गार्निश करो और आप चाहो तो इसे रोटी के साथ खाओ, आप चाहो तो इसे पराठे के साथ खाओ, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। और सच बताऊँ तो ये फटाफट से बन के तैयार भी हो जाती है। तो आप अपने हस्बैंड को आप टिफ़िन में दे सकते हो, आप अपने बच्चों को स्कूल के लिए दे सकते हो। सुबह सुबह हमें बहुत जल्दी रहती है, समझ में नहीं आता कि हम क्या बनाएँ, तो आप उन्हें लंच में ये बना के टिफ़िन में दे सकते हो, अपने बच्चों को दे सकते हो। सच बताऊँ तो उन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो मैं तो जब मुझे जल्दी होती है और पनीर की सब्ज़ी बनाना होता है तो मैं हमेशा यही रेसिपी बनाती हूँ। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर से ट्राई करना, आपको सच में पसंद आएगी।
तो आप।
आप भी जाओ मेरी इस शिमला मिर्च पनीर की सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करना और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगेगी तो मुझे फेसबुक पर देख रहे हो तो फॉलो कर लेना और अगर यूट्यूब पर देख रहे हो तो मुझे सब्सक्राइब भी कर लेना। तो जाओ आप इसे ट्राई करो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक की बाय बाय, टेक केयर।